तो सबसे पहला प्रश्न आपने देखा, पीसा की झुकी हुई मीनार क्यों नहीं गिर जाती है? तो पीसा की झुकी हुई मीनार गुरुत्वाकर्षण के कारण नहीं गिरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ब्लैक होल के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? तो एस चंद्रशेखर जी ने ब्लैक होल के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। सोनार अधिकांशतः कहां पर प्रयोग में लाया जाता है? तो सोनार अधिकांशतः नौ संचालकों के द्वारा प्रयोग में लाया जाता है। सीएफएल का पूरा नाम क्या है? सीएफएल का पूरा नाम क्या है? तो कॉम्पैक्ट फ्लोरेसेंट लैंप सीएफएल का पूरा नाम है। सूर्य अस्त होते समय लाल क्यों दिखाई देता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण सूर्य अस्त होते समय लाल रंग का दिखाई देता है। आइंस्टाइन को नोबेल पुरस्कार किसके लिए दिया गया था? तो प्रकाश विद्युत प्रभाव के लिए आइंस्टाइन को नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आकाश का नीला रंग किसके कारण होता है? तो प्रकाश के प्रकीर्णन की घटना के कारण आकाश का रंग जो है वो नीला होता है। आकाश गंगा किस रूप में वर्गीकृत की गई है? तो आकाश गंगा जो है सर्पाकार गैलेक्सी के रूप में वर्गीकृत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत उसमें उपस्थित सौर सेल होते हैं। कार में दृश्यावलोकन मतलब पीछे का दृश्य देखने के लिए किस प्रकार के शीशे का प्रयोग होता है? तो कार में पीछे का दृश्य देखने के लिए उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। किसी पिंड का भार कहां पर सर्वाधिक होता है? तो किसी भी पिंड का भार जो है ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। जब कोई वस्तु दो समांतर समतल दर्पण के बीच रखी जाती है तब बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होती है? तो जब कोई वस्तु दो समांतर समतल दर्पण के बीच में रखी जाती है तो बने हुए प्रतिबिंबों की संख्या अनंत संख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कृष्ण छिद्र सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? तो कृष्ण छिद्र सिद्धांत को एस चंद्रशेखर जी ने प्रतिपादित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्यूबलाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग कितना प्रतिशत भाग जो है प्रकाश के रूप में परिवर्तित होता है? तो ट्यूबलाइट में व्यय ऊर्जा का लगभग 60 से 70 प्रतिशत भाग ही प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खतरे के संकेतों के लिए प्रकाश, लाल रंग का प्रकाश क्यों प्रयोग किया जाता है? तो खतरे के संकेतों के लिए लाल रंग के प्रकाश का प्रयोग करने का मुख्य कारण है इसका प्रकीर्णन कम होता है, इसीलिए लाल रंग का प्रकाश प्रयोग करते हैं। धुएं से, माफ करिएगा, धूप से बचने के लिए छाते में रंग संयोजन किस प्रकार का होना चाहिए? तो धूप से बचने के लिए छाते का जो रंग संयोजन होना चाहिए ऊपर सफेद और नीचे काला होगा, तब आपको धूप नहीं लगेगी।
पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का कितना भाग चंद्रमा के गुरुत्वाकर्षण के सबसे नजदीक है? तो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का एक बटे छह भाग गुरुत्वाकर्षण चंद्रमा के सबसे नजदीक का गुरुत्वाकर्षण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस सिद्धांत पर ऑप्टिकल फाइबर काम करता है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के सिद्धांत पर ऑप्टिकल फाइबर काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तापमापियों में से किसे पायरोमीटर कहा जाता है? तो जो विकिरण तापमाप करता है, जो विकिरण तापमान का तापमापी होता है, उसे पायरोमीटर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तेल जल के तल पर क्यों फैल जाता है? तो अगर तेल की बूंद जल पर पड़ती है तो वो फैल जाती है, या पृष्ठ तनाव के कारण, और तेल का तल तनाव जो है पानी से कम होता है, इसीलिए तेल जो है जल की सतह पर फैल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, दीर्घ रेडियो तरंगें पृथ्वी की किस सतह से परावर्तित होती हैं? तो दीर्घ रेडियो तरंगें जो हैं पृथ्वी के आयन मंडल से परावर्तित होती हैं। दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो दूरबीन का आविष्कार गैलीलियो गैलीली ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ध्वनि तरंगें कहाँ नहीं चल सकती हैं? तो ध्वनि तरंगें निर्वात में नहीं चल सकती हैं, इसीलिए जो अंतरिक्ष यात्री हैं वो अपनी बात को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, नाभिकीय रिएक्टर और परमाणु बम में क्या अंतर है? तो नाभिकीय रिएक्टर में श्रृंखला का अभिक्रियान्वयन नियंत्रित होता है, परमाणु बम में नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निकट दृष्टि दोष मायोपिया वाला व्यक्ति कौन सी वस्तु को स्पष्ट रूप से देख सकता है? तो निकट दृष्टि दोष अर्थात मायोपिया वाला व्यक्ति नजदीक की वस्तु को स्पष्ट देख सकता है, लेकिन दूर की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हवाई जहाज से यात्रा करते समय पेन से स्याही क्यों निकलने लगती है? तो हवाई जहाज से यात्रा करते समय वायु दाब की कमी के कारण पेन से स्याही निकलने लगती है। पराश्रव्य ध्वनियों की आवृत्ति कितनी होती है? तो 20,000 हर्ट्ज से अधिक पराश्रव्य ध्वनियों की आवृत्ति होती है। पायरोमीटर नापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो पायरोमीटर नापने के लिए मतलब उच्च तापमान को मापने के लिए पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है। प्रकाश का रंग निर्धारित कैसे होता है? तो प्रकाश का रंग उसके तरंग दैर्ध्य से निर्धारित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेशर कुकर में भोजन कम समय में क्यों तैयार हो जाता है? तो प्रेशर कुकर में जल का क्वथनांक बढ़ जाता है, इसके कारण भोजन कम समय में तैयार हो जाता है। बिजली के बल्ब का तंतु किसका बना होता है? तो बिजली के बल्ब का तंतु टंगस्टन का बना होता है। बॉक्साइट किसका अयस्क है? तो बॉक्साइट एल्यूमिनियम का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मिट्टी के घड़े में किस प्रक्रिया के कारण जल ठंडा रहता है? तो मिट्टी के घड़े में वाष्पीकरण की प्रक्रिया के कारण जो है जल ठंडा रहता है। मिराज मृग तृष्णा किसका उदाहरण है? तो मिराज या मृग तृष्णा जो है ये पूर्ण आंतरिक परावर्तन का उदाहरण है। मृग मरीचिका का कारण क्या है? तो प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन का होना मृग मरीचिका बनने का कारण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्तदाब मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो रक्तदाब मापने वाले यंत्र को स्फिग्नोमैनोमीटर कहा जाता है।
रडार किसके उपयोग में आता है? तो रेडियो तरंगों द्वारा वस्तुओं की स्थिति ज्ञात करने के लिए रडार का उपयोग करते हैं। अगला प्रश्न देख लेते हैं। रडार का प्रयोग क्यों करते हैं? तो रेडियो तरंगों के द्वारा वस्तुओं की उपस्थिति तथा अवस्थिति ज्ञात करने के लिए रडार का प्रयोग किया जाता है। रडार का प्रयोग मुख्य रूप से कहां पर होता है? तो रेडियो तरंगों के द्वारा वस्तुओं का पता लगाने के लिए रडार का उपयोग होता है। ये एक ही प्रश्न को अलग-अलग शिफ्ट में अलग-अलग तरीके से पूछा गया, आप इससे समझ सकते हैं कि क्वेश्चन एक ही होते हैं लेकिन पूछने का तरीका अलग-अलग होता है। तो आप बेसिक नॉलेज याद रखिए, बाकी क्वेश्चन आपसे ऑटोमेटिक बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ जो रखा रहता है उसको ताज़ा रखने के लिए सुरक्षित तापमान क्या है? तो 4 डिग्री सेंटीग्रेड पर रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने के लिए सुरक्षित रखने वाला तापमान है। लेजर युक्ति से क्या उत्पन्न किया जाता है? तो उद्दीप्त विकिरण को लेजर युक्ति के द्वारा उत्पन्न किया जाता है। हीरा चमकदार क्यों दिखाई देता है? तो पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण हीरा जो है चमकदार दिखाई देता है। लोलक घड़ियां गर्मियों में शुद्ध हो जाती हैं क्यों? तो लोलक घड़ियां गर्मियों में लोलक की लंबाई, पेंडुलम की लंबाई बढ़ जाने के कारण सुस्त हो जाती हैं। किसके कारण वर्षा की बूंदें गोलाकार हो जाती हैं? तो जल में पृष्ठ तनाव होता है, इसके कारण वर्षा की बूंदें गोलाकार हो जाती हैं। वायु की गति किसके द्वारा मापी जाती है? तो एनीमीमीटर के द्वारा वायु की गति मापी जाती है, एनीमोमीटर के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वायुमंडल की आपेक्षिक आर्द्रता किससे मापी जाती है? तो आपेक्षिक आर्द्रता जो है ये हाइड्रोमीटर से मापी जाती है, आर्द्रता हाइग्रोमीटर से मापी जाती है, हाइग्रो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है। वायुमंडल की आपेक्षिक आर्द्रता जो किससे मापी जाती है? हाइग्रोमीटर से मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वाहनों की पृष्ठ दृष्टि दर्पण के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? मतलब वाहनों को पीछे देखने के लिए किस दर्पण का प्रयोग करते हैं? तो उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। विद्युत बल्ब किस तंतु का बना होता है? तो विद्युत बल्ब में जो तंतु होता है वो टंगस्टन का बना होता है। साबुन के बुलबुलों के अंदर का दाब कितना होता है? तो वायुमंडलीय दाब से अधिक होता है साबुन के बुलबुलों के अंदर का दाब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सूर्य की ऊर्जा किसके द्वारा उत्पन्न होती है? तो नाभिकीय संलयन के द्वारा सूर्य की ऊर्जा उत्पन्न होती है। अच्छा, सूर्य में जो ऊर्जा उत्पन्न होती है किन दो गैसों के कारण उत्पन्न होती है? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अगर आप बता सकते हैं तो जरूर बताइए। दोस्तों, इस वीडियो में लास्ट ईयर ntpc के क्वेश्चंस जो लिए हैं मैंने, उसमें रिपीट इसीलिए हुए हैं क्योंकि शिफ्ट वाइज क्वेश्चन सेम अलग-अलग तरीके से पूछे गए हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। इससे पहले भी हम टेस्ट सीरीज अपलोड कर चुके हैं, टेस्ट पेपर अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो कमेंट करके हमसे आप बोलिए तो हम आपके कमेंट पर लिंक शेयर कर देंगे या आप वीडियो को चैनल के पेज पर जाकर खुद देख सकते हैं। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा, जिससे आपके लिए रोज ये टेस्ट सीरीज के नोटिफिकेशंस मिल सकें। और।